Hey everyone, welcome back again. So guys, अभी तक मैंने आपको लगभग सारी डिटेल्स काउंसलिंग से रिलेटेड दे दी है, बट फिर भी अभी बहुत सारे क्वेरीज हैं कि एफडी ही लेना है तो एफडी लें या केडी लें या फिर हम टीडी क्यों लें। मतलब जैसे होता है ना कि हमारे एक इंटरेस्ट होता है। तो सबसे पहली चीज़ जो मैं बोलूँगी कि डिपार्टमेंट आपको चार साल पूरे पढ़ने हैं तो उसको अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग चूज़ कीजिए। किसी भी ऐसा नहीं है कि आप ऐसा जल्दबाजी में कि बस कुछ भी चूज़ कर लिया। आपको चार साल पढ़ना है। जैसे हम ट्वेल्थ में आर्ट्स और साइंस और मैथ्स में चूज़ करते हैं, सेम उसी तरीके आपको इसी से अपना करियर बनाना है, इसी से आपको जॉब पाना है। तो इस चीज़ को थोड़ा अच्छे से देख के, इसके बारे में जान समझ के फिर इस चीज़ को पढ़िएगा। बहुत से लोगों को कन्फ्यूज़न है कि निटवेयर जो होता है इसमें हमें स्वेटर बुनने पड़ते हैं, तो ये चीज़ मैं सबसे पहले क्लियर करना चाहती हूँ। तो सारे डिपार्टमेंट के मैं डिटेल आज आपसे शेयर करना चाहती हूँ। तो होप सो कि आप वीडियो को एंड तक देखें और सारी इन्फॉर्मेशन जानें और उसके बाद डिसाइड करें कि आपको कौन सा डिपार्टमेंट लेना चाहिए। सो बेसिकली पहली चीज़ तो ये कि काउंसलिंग के टाइम में अगर आपको डिपार्टमेंट अच्छा नहीं मिल रहा है अच्छे सेंटर्स में, बट उसके नियर बाई का कोई डिपार्टमेंट आपको मिल रहा है तो आपको ले लेना चाहिए। जैसे कि एफडी नहीं मिल रहा है आपको दिल्ली मुंबई में, बट केडी मिल रहा है तो केडी आपको ले लेना चाहिए। सो इस तरीके से नियर बाई वाले भी मैं बताती जाऊंगी साथ में, और कौन सा अगर आपका इंटरेस्ट नहीं है तो उस चीज़ में ना जाएं, इसके बारे में भी बता दूंगी कि कौन सा चीज़ एकदम डिफरेंट होगा। तो सबसे पहले हम जिसकी बात करेंगे वो है fashion communication. So fashion communication में बेसिकली जो भी बच्चे बहुत इंटरेस्टेड हैं कि उन्हें डिजिटल वर्क ही करना है, डिजिटल फील्ड में आगे जाना चाहते हैं, जैसे एडवर्टाइजमेंट, बैनर्स और कैनवा, फ़ोटोशॉप, इलस्ट्रेशन, इन सब में प्रो होना चाहते हैं जो बच्चे, उनके लिए फैशन कम्युनिकेशन बेस्ट ऑप्शन है, वो जा सकते हैं फैशन कम्युनिकेशन के लिए। फिर और ये फैशन कम्युनिकेशन मैंने सबसे पहले आपको इसलिए बता दिया क्योंकि फैशन कम्युनिकेशन को लेके भी बहुत लोगों में कंफ्यूजन्स हैं कि एफसी में जॉब अच्छी मिलती है क्या। ऐसा कुछ नहीं है गाइज़। छः डिपार्टमेंट्स होते हैं डिज़ाइन में और सारे ही फील्ड जॉब के लिए बेटर है। बस आपको करना ये है कि चारों साल आपको मेहनत उसी के अकॉर्डिंग करनी है कि आप जो चाहो, जिस पोजीशन पे आप जाना चाहते हैं उस पोजीशन पे आप पहुंच सकें। और सेकेंड चीज़ हम अब बता देते हैं, फैशन कम्युनिकेशन का आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा कि ये मोर अबाउट आपका डिजिटल वर्क पे डिपेंड करेगा। हमारा सेकेंड है एसेसरी डिज़ाइन। एसेसरी डिज़ाइन में हम सीखते हैं कि ज्वेलरी कैसे डिफरेंट हो सकती है। इसमें हम ज्वेलरी मेन फोकस हमारा ज्वेलरी पे होता है। उसके बाद हम जैसे एसेसरीज़ में आपका मेंस का बेल्ट वगैरह हो गया, गॉगल्स हो गए, स्पेक्स हो हो गए, और आपका मतलब ये सारी चीज़ें जो मतलब एसेसरी एज अ एसेसरी जो हम कलेक्ट करते हैं, जो भी हम पहनते हैं, जो भी वेयर करते हैं, वो सब हमारा आता है एसेसरीज़ डिज़ाइन में। तो बेसिकली जिनको इन सब में इंटरेस्ट है कि ज्वेलरी डिज़ाइन हम डिफरेंट कर सकते हैं या फिर एसेसरी डिज़ाइन हम डिफरेंट कर सकते हैं, उन लोग को ये लेना बेटर हो सकता है। अगर आप कम्युनिकेशन डिज़ाइन लेना चाहते थे बट इन केस आपको कम्युनिकेशन नहीं मिल रहा है, फैशन कम्युनिकेशन, तो वो बच्चे एसेसरी डिज़ाइन में जा सकते हैं, क्योंकि एसेसरी डिज़ाइन में भी हम जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो डिजिटल ड्रॉ कर सकते हैं, तो मोर अबाउट आप डिजिटल वर्क में जा सकते हो। तो ये थोड़ा बहुत आसपास है, बहुत ज़्यादा तो नहीं बट थोड़ा बहुत आसपास है, आप सेम काम थोड़ा बहुत कर सकते हैं, क्योंकि इसमें एसेसरीज़ में भी उतना ज़्यादा मतलब हम डिजिटल ही देखते हैं, क्योंकि जो इलस्ट्रेशन वगैरह बनाते हैं ज्वेलरीज एंड ऑल की, तो वो हम डिजिटल कर सकते हैं। हम थर्ड पॉइंट पे आते हैं जो है फैशन डिज़ाइन, जिसके हम एफडी के बारे में बात करें तो ये सबसे ज़्यादा चहेता टॉपिक है, चहेता डिपार्टमेंट है हम कह सकते हैं कि सबको एफडी चाहिए होता है, फैशन डिज़ाइन डिपार्टमेंट चाहिए होता है, बेसिकली जो भी निफ्ट में आते हैं। तो फैशन डिज़ाइन डिपार्टमेंट के लिए हम आपको ये बता दें कि फैशन डिज़ाइन डिपार्टमेंट में हमारा सबसे मेन फोकस होता है गारमेंट कंस्ट्रक्शन पे और पैटर्न मेकिंग पे, यानी कि हम साइज़ के अकॉर्डिंग गारमेंट सीखते हैं, साइज़ एट, साइज़ टेन, इस तरीके से हम सीखते हैं ट्राउज़र्स एंड ऑल। तो कैसे ड्रेप करते हैं, कैसे स्टाइलिंग करते हैं, कैसे इलस्ट्रेशन बनाते हैं और किस तरीके से हम गारमेंट कंस्ट्रक्शन करते हैं, गारमेंट पैटर्न कैसे बनाते हैं, ये सारी चीज़ें हमारी फैशन डिज़ाइन डिपार्टमेंट में आती है। अब रही बात ये कि फैशन डिज़ाइन नहीं मिलता है तो हम क्या करें, और फैशन डिज़ाइन सबसे मेन क्या होता है, आपको फैब्रिक ख़रीदना होता है और उसके बाद अपने अकॉर्डिंग गारमेंट को ड्रेप करना, स्टाइल करना, ये आपका काम है। तो केडी में अगर आपको मान लीजिए आपको फैशन डिज़ाइन मिल गया बट नहीं मिल रहा है, बट आपको केडी मिल रहा है, या केडी नहीं मिल रहा है बट एफडी मिल रहा है, तो इन दोनों में से भी आप एक्सचेंज कर सकते हो एक दूसरे को। निटवेयर और फैशन डिज़ाइन में से आप एक्सचेंज कर सकते हैं। निटवेयर की जगह फैशन डिज़ाइन ले सकते हैं, फैशन डिज़ाइन की जगह निटवेयर ले सकते हैं। इसमें क्या होता है, निटवेयर में सबसे बड़ा जो एक मिथ चलता है कि हम इसमें बस स्वेटर जैसा बुनते हैं या फिर बुनाई का काम करते हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है गाइस। जो ब्रांड्स हैं एडिडास, प्यूमा, जितनी भी स्पोर्ट्स ब्रांड्स हैं, ये सारी ब्रांड्स में हमारे एसेसरी डिज़ाइन वाले बच्चे, सॉरी केडी डिज़ाइन वाले बच्चे जाते हैं, जॉब करते हैं। निटवेयर वाले बच्चों का जॉब एक्सपोजर ज़्यादा होता है, एक्सपोर्ट हाउस में भी काम करते हैं, इंटीमेट अपैरल्स की कंपनीज़ में भी काम करते हैं, तो हम बेसिकली उन निटेड चीज़ों पे काम करते हैं, जैसे टी शर्ट हो गया, लेगिंग्स हो गई, ये सारी चीज़ें भी हम मशीन निटिंग के थ्रू सीखते हैं। और garment construction, pattern making, embroidery, ये सारी चीज़ें भी हम केडी में सीखते हैं। सो मोस्ट प्रोबेबली ऐसा नहीं है कि हम बस कपड़े बुनते हैं। हैंड फ्लैट निट हमारा एक सब्जेक्ट होता है जिसमें हम ये सीखते हैं कि निटिंग किस तरीके से की जाती है, कितनी टाइप्स की होती है, क्योंकि हमारा बेसिक जो मेन चीज़ है वो निट है, तो इसलिए हम निटिंग की डिटेल्स सीखते हैं through hand via machine to. अब हम बात कर लेते हैं टेक्सटाइल डिज़ाइन की। सो टेक्सटाइल डिज़ाइन में हम सीखते हैं जैसे कि होम डेकोर हो गया, आपको होम डेकोर में बहुत इंटरेस्ट है, राइट? और ये होम डेकोर वाला चीज़ हम एसेसरी डिज़ाइन में भी कर सकते हैं। इसमें हम इंटीरियर डिज़ाइन जैसे होता है ना, उस तरीके का भी कुछ काम आप एसेसरी डिज़ाइन में कर सकते हो। और टेक्सटाइल डिज़ाइन में जैसे होम डेकोर में कर्टेंस हो गए, कुशन्स हो गए, सोफ़ा कवर हो गए, बेडशीट हो गई, इन सब चीज़ों के बारे में भी हम पढ़ते हैं और फैशन से रिलेटेड भी चीज़ें पढ़ते हैं। यानी कि ऐसा नहीं है कि आप इलस्ट्रेशन वगैरह नहीं पढ़ोगे, वो भी आप पढ़ोगे। प्लस उसके बाद टेक्सटाइल की हिस्ट्री एंड ऑल्स भी पढ़ते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमारी टेक्सटाइल डिज़ाइन में आती हैं। तो होम डेकोर वगैरह में किसी को इंटरेस्ट है तो वो टेक्सटाइल फील्ड में जा सकता है। अब हम बात करते हैं लेदर डिज़ाइन, जो कि हमारा लास्ट टॉपिक है। तो लेदर डिज़ाइन में हम लेदर पे काम करते हैं, लेदर का फैब, लेदर के पीसेस पे, मतलब लेदर का ओरिजिन कैसे हुआ, कैसे बना, क्या किया गया, कैसे कैसे हम काम कर सकते हैं। तो इसमें लेदर में आप बैग से लेके जैकेट, बैग, फुटवेयर, हर चीज़ इसमें भी आप सीखते हो। उसके बाद रही बात सेंटर को प्रायोरिटी दें या फिर डिपार्टमेंट को, तो डिपार्टमेंट को भी प्रायोरिटी देना ज़रूरी है और सेंटर को भी देना ज़रूरी है, क्योंकि सेंटर से हमें एक्सपोज़र मिलता है कि जो काम आप जिस डिपार्टमेंट में जिसके लिए आए हो वो चीज़ को आप हंड्रेड परसेंट तरीके से कर सको। और रही बात डिपार्टमेंट की, तो डिपार्टमेंट आपको चार साल लेना है, उसके साथ आपको अपना करियर बनाना है, तो दोनों चीज़ें ही बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं। तो इसलिए मैंने आज आपको सिमिलैरिटीज़ बता दी हैं कि इन केस आप ये लेना चाहते थे और वो नहीं मिल रहा है तो आप किसको प्रेफर कर सकते हो। और इसके सिमिलरिटीज़ के साथ आपको ये भी पता चल गया होगा कि कौन सी चीज़ें ज़्यादा डिफरेंट हो जाएंगी आपके माइंडसेट और इंटरेस्ट से और कौन सी चीज़ें उसके आसपास है। तो I hope so कि आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई हों। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you so much.